नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Seekhe dot com पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में प्रधानमंत्री आवास योजना उत्तर प्रदेश के अंतर्गत फ्लैट्स की बुकिंग ऑनलाइन और ऑफलाइन कैसे किया जा सकता है, इसकी जानकारी आपके साथ शेयर करूंगी। दोस्तों, प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के व्यक्तियों को जो है मकान उपलब्ध कराया जाता है ई वी एस श्रेणी के इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए। और योजना के अंतर्गत पहली बार मकान खरीदने पर क्रेडिट लिंक्ड सब्सिडी का लाभ प्राप्त होता है। और क्रेडिट लिंक्ड सब्सिडी अर्थात होम लोन के ब्याज पर अनुदान प्रदान किया जाता है सरकार द्वारा। और पीएम आवास योजना के तहत क्रेडिट लिंक्ड सब्सिडी योजना की अवधि को जो है इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस तक बढ़ा दिया गया है। और योजना के तहत शहरी और ग्रामीण इलाकों में मकान खरीदा जा सकता है। सरकार द्वारा क्रेडिट लिंक्ड सब्सिडी स्कीम के तहत शहरी इलाकों में वर्ष दो हज़ार बाईस तक मकान उपलब्ध करवाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। और प्रधानमंत्री आवास योजना क्रेडिट लिंक्ड सब्सिडी स्कीम के तहत उत्तर प्रदेश के उन्नीस जिलों में कुल थ्री फाइव वन सिक्स यानी पैंतीस हज़ार सोलह मकान की बुकिंग की के लिए आवेदन स्वीकार किए जा रहे हैं। बुकिंग ओपन कर दी गई है। और ये उन्नीस जिलों में उत्तर प्रदेश के मकान की बुकिंग जो है एक सितंबर दो हज़ार बीस से शुरू हो गई है। और योजना में मकान ऑफलाइन मकान की बुकिंग के लिए ऑफलाइन आवेदन पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार बीस तक किया जा सकता है। और इस योजना में आवेदन के लिए वार्षिक आय तीन लाख रुपए से कम होनी चाहिए, तभी इस योजना का लाभ प्राप्त होगा। और इस योजना में आवेदन के लिए कुछ शर्तें निर्धारित की गई हैं। शर्तों के अंतर्गत उत्तर प्रदेश का मूल निवासी होना आवश्यक है। और आवेदक की जो वार्षिक आय है वो तीन लाख रुपए से कम होनी चाहिए। और योजना के तहत जो है साढ़े तीन लाख यानी तीन लाख पचास हजार में मकान खरीदा जा सकेगा। और बैंक लोन को अधिकतम तीन वर्ष की किस्तों में चुकाना होगा। जो मकान खरीदने के लिए बैंक लोन लेंगे उसे तीन वर्ष की अवधि में चुकाना आवश्यक होगा।
और योजना के तहत उपलब्ध मकान का कारपेट एरिया जो है बाईस पॉइंट सात वर्ग मीटर और सुपर एरिया चौंतीस पॉइंट सात वर्ग मीटर होगा। कारपेट एरिया यानी बने हुए जो मकान के स्ट्रक्चर है उसके अंदर जो स्थान होगा वो पूरा कुल स्थान, कुल जगह जो है बाईस पॉइंट सात वर्ग मीटर होगा। और सुपर एरिया यानी कि फ्लैट के बाहर जो सबके यूज़ के लिए, जनरल यूज़ के लिए जो जगह होगी वो चौंतीस पॉइंट सात वर्ग मीटर होगी। और इस योजना में जो है उत्तर प्रदेश के लखनऊ में कुल आठ सौ सोलह फ्लैट्स की बुकिंग के लिए आवेदन स्वीकार किए जाएंगे और गाजियाबाद में छह सौ चौबीस और मेरठ के जागृति विहार में चार सौ अस्सी फ्लैट की बुकिंग होगी और गोंडा में तीन सौ छियानवे की मकानों की बुकिंग के लिए आवेदन स्वीकार किए जाएंगे। और इसके अतिरिक्त जो है बांदा, हाथरस, इटावा, कानपुर देहात, कन्नौज, उन्नाव, बहराइच, मऊ, बाराबंकी और बलरामपुर में अड़तालीस अड़तालीस मकानों की बुकिंग के लिए आवेदन स्वीकार किए जाएंगे। और मैनपुरी, फतेहपुर, हरदोई, मेरठ और रायबरेली में छियानवे छियानवे फ्लैट्स की बुकिंग के लिए जो है आवेदन स्वीकार किए जाएंगे। और योजना में जो है ऑफलाइन आवेदन करने के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही तरीके से आवेदन किया जा सकता है। तो ऑफलाइन आवेदन करने के लिए बैंक शाखा से जो भी आप H D F C bank, Axis bank, I C C I bank और इंडस बैंक, इंडसइंड बैंक, इन बैंकों से जो है, इन बैंक की शाखाओं से सौ रुपये का शुल्क देकर पंजीकरण पुस्तिका खरीदा जा सकेगा। और इसके बाद जो है आवेदन फॉर्म भरकर और पंजीकरण शुल्क के साथ इन्हीं बैंक की शाखाओं में जो भी आपके ज़िले में इन बैंक की शाखा हो उसमें आपको जमा करना होगा आवेदन पर फॉर्म, एप्लीकेशन फॉर्म के साथ जो है रजिस्ट्रेशन फीस भी दोनों को आपको उस बैंक उसी इन्हीं बैंक की शाखाओं में जमा करना होगा। और ऑनलाइन आवेदन के लिए आपको जो है गूगल वेब ब्राउज़र में उत्तर प्रदेश आवास विकास परिषद लिखकर सर्च पर क्लिक करना होगा। तो U P A V P dot in ये विकल्प आएगा, इस विकल्प पर आपको जो है क्लिक करना होगा। उत्तर प्रदेश आवास विकास परिषद डॉट इन इस विकल्प पर क्लिक करेंगे तो ये पोर्टल खुलकर आ जाएगा।
इस पोर्टल में जो है यहाँ पर ऑनलाइन सेवाएं इस विकल्प के अंतर्गत आपको फ्लैट्स की ऑनलाइन बुकिंग इस विकल्प पर क्लिक करना होगा। और इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद ये फ्लैट्स की ऑनलाइन बुकिंग में लिखा है will be available soon, तो अभी ये शुरू नहीं की गई है। जैसे ये शुरू हो जाएगी तो आप यहाँ से ऑनलाइन बुकिंग भी कर सकेंगे। और इस योजना में ऑफलाइन बुकिंग की जानकारी के लिए जो है आप बैंक से आई सी आई सी आई बैंक, एक्सिस बैंक और इंडसइंड बैंक से भी पंजीकरण पुस्तिका ले सकते हैं। और इसके अतिरिक्त जो है यहाँ से भी आप इसकी जानकारी देख सकते हैं बैंक में ऑफलाइन आवेदन करने के लिए इस योजना के तहत। तो शहरी अंतर्गत उत्तर प्रदेश के विभिन्न जनपदों में जी प्लस थ्री श्रेणी के आवास फ्लैट हेतु ये इस विकल्प पर आपको क्लिक करना होगा और करने के बाद जो है ये खुलकर आ जाएगा। यहाँ से आप जो है किस जनपद में किस बैंक में जमा करना है तो उसकी जानकारी यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों हमारे इस वीडियो को देखने के लिए। हमारे यूट्यूब चैनल Seekhe डॉट कॉम को सब्सक्राइब कीजिए ताकि लेटेस्ट योजनाओं की जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि उत्तर प्रदेश के ई डब्ल्यू एस वर्ग के जो व्यक्ति हैं वो इस योजना का लाभ उठा सके और आवास की बुकिंग करने की जानकारी प्राप्त कर सकें।